तो बच्चों आप ध्यान दें, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात विज्ञान यानी साइंस का तीसरा चैप्टर रेशों से वस्त्र तक। हम आपको बताएंगे बच्चों इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर अभ्यास प्रश्न उत्तर में। सबसे पहला प्रश्न है बच्चों, संभवतः आपने नर्सरी कक्षा में निम्नलिखित पंक्तियां पढ़ी होंगी। तो नर्सरी कक्षा में कहाँ की बात की जा रही है? नर्सरी कक्षा की। तो छोटी कक्षाओं में आपने पढ़ा होगा बच्चों, क्या पढ़ा होगा? क्या लिखा है? बाबा black sheep have you any wool, और ख क्या है? Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. तो यहाँ पर जो है आपने ये लाइनें पढ़ी होंगी। तो चलिए आगे क्या कहता है यहाँ पर प्रश्न आपका। फर्स्ट में कहता है ब्लैक सीप यानी काली भेड़ के किन भागों में ऊन होती है। और दूसरा यहाँ पर प्रश्न आपके लिए, मेमने यानी कि लैम्ब के सफ़ेद रोमों का क्या तात्पर्य है। तो उत्तर लिखेंगे आप, किस प्रकार से लिखेंगे चलिए बता देते हैं आपको। फर्स्ट में लिखेंगे आप, पहले का उत्तर लिखेंगे, भेड़ों की त्वचा के साथ उगने वाले महीन और मुलायम बालों में ऊन होता है। कहाँ पर होता है? महीन और मुलायम बालों में। सेकंड का उत्तर लिखेंगे, मेमने के सफ़ेद रोमों का मतलब भेड़ के बच्चे के ऊन का रंग सफ़ेद है। भेड़ और बकरियों का प्राकृतिक ऊन काला, भूरा या सफ़ेद होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपने इस पहले प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं बच्चों। ध्यानपूर्वक लिखें और इन्हें याद भी करें। दूसरा प्रश्न आता है आपका यहाँ पर, और इसमें पूछा है रेशम कीट और ए लिखा है कैटपिलर और बै वाला लार्वा। सही विकल्प चुनिए। तो आपको सही विकल्प चुनना है और विकल्प ये है आपके लिए, केवल ए, केवल बै, ए बै दोनों, और ना ही ए और ना ही बै। तो उत्तर में क्या लिखेंगे आप? इन चारों में से कौन सा विकल्प आपका सही है? उत्तर लिखेंगे ए और बै। ठीक है, तो ये आपका सही आंसर है। ध्यान दें, ए और बै। तो कहाँ पर है ये? ये वाला जो ऑप्शन सही है। तो इसी प्रकार से लिखें आप, ये दूसरा प्रश्न है और इसका उत्तर। बात करते हैं बच्चों, तीसरा प्रश्न आता है आपका और इसमें पूछा है निम्नलिखित में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती। और किससे नहीं होती? याक से नहीं होती, ऊंट से नहीं होती, बकरी से या घने बालों वाला कुत्ता। तो इन चारों में से आप बताएंगे कि किससे जो है ऊन प्राप्त नहीं की जाती। तो आप समझ गए होंगे इससे। तो चलिए उत्तर में देख लेते हैं, घने बालों वाला कुत्ता, क्योंकि इससे ऊन प्राप्त नहीं होती। तो यहाँ पर आप जो है सही का चिन्ह लगा सकते हैं कि घने बालों वाले कुत्ते से ऊन प्राप्त नहीं होती। ठीक है, तो ये आपका सही ऑप्शन होगा, कौन सा? घ वाला। अगला प्रश्न है बच्चों चौथा, निम्नलिखित शब्दों का क्या अर्थ है? तो इनका अर्थ बताना आपने, पालन का, ऊन कटाई का और रेशम कीट पालन का। तो इनका आपने जो अर्थ बताना है उत्तर लिखेंगे। सबसे पहले हम आपको बताएंगे पालन का। तो पालन क्या होता है? पालन का अर्थ है पशुपालन या पशुधन। ठीक है, आप क्या लिखेंगे? पालन का अर्थ है पशुधन, जैसे गाय, भैंस, बकरी आदि को पैसा कमाने के लिए रखना और उसकी देखभाल करना ठीक है, इन जानवरों को खिलाया जाता है, आश्रय प्रदान किया जाता है और बेहतर उपज जैसे दूध, मांस, ऊन आदि के लिए पाला जाता है। उदाहरण के लिए भेड़ को मुख्य रूप से ऊन के लिए पाला जाता है। वे मुख्य रूप से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में पाले जाते हैं। भेड़ें घास और पत्तियां खाती हैं। उन्हें दालों, मक्का, ज्वार और खनिजों के मिश्रण भी खिलाया जाता है। सर्दियों में उन्हें घर के अंदर रखा जाता है और सूखे चारे, पत्तियों और अनाजों पर पाला जाता है। तो इस प्रकार से आप पालन के विषय में लिख सकते हैं एक पैराग्राफ के रूप में। अगला है बच्चों, दूसरा देखेंगे ऊन कटाई। तो ऊन कटाई के विषय में भी आपको बताना होगा क्या होती है ऊन कटाई। एक बार जब एक भेड़ बालों की एक मोटी परत विकसित कर लेती है तो इन बालों को ऊन प्राप्त करने के लिए काटा जाता है। भेड़ की त्वचा से ऊन को अलग करना ऊन की कटाई कहलाता है। यह कार्य कई मशीनों द्वारा संपन्न किया जाता है। यहाँ पर आप जो है समान ना लिखें, यहाँ पर लिखेंगे संपन्न। क्या संपन्न किया जाता है, मशीनों द्वारा संपन्न किया जाता है। इसके बाद अगला है बच्चों, तीसरा आपके लिए रखा था रेशम कीट पालन पे लिखना है आपने। तो रेशम कीट पालन के बारे में आप लिखेंगे रेशम के उत्पादन के लिए रेशम के कीड़े के प्रजनन और प्रबंधन को रेशम कीट पालन के रूप में जाना जाता है। विभिन्न प्रकार के रेशम जैसे शहतूत रेशम, तेसर रेशम आदि विभिन्न प्रकार के रेशम कीड़ों से प्राप्त किए जाते हैं। तो इस प्रकार से आप रेशम कीट के बारे में लिख सकते हैं यहाँ पर। अगला प्रश्न है आपका, पांचवा प्रश्न है, ऊन के संसाधन के विभिन्न चरणों के क्रम में कुछ चरण नीचे दिए गए हैं, शेष चरणों को उनके सही क्रम से लिखिए। जैसे कि आप देख सकते हैं ऊन कटाई और छटाई, ऊन कटाई छटाई। तो यहाँ पर आपने क्या लिखना है, उत्तर में आप लिखेंगे ऊन कटाई, तो यहाँ पर अभिमार्जन, छटाई, वर की छटाई, रंगाई और रीलिंग। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद छठा प्रश्न है बच्चों, रेशम कीट के जीवन चक्र की उन दो अवस्थाओं के चित्र बनाइए जो प्रत्यक्ष रूप से रेशम के उत्पादन से संबंधित हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप, एक चित्र बनाएंगे साथ साथ और इस प्रकार से बनाएंगे। यहाँ पर आप देखें उत्तर में शहतूत की पत्ती पर अंडे, कोकून में विकासशील कीट, इस प्रकार से लिख देंगे पहले आप और उसके बाद चित्र बना लेंगे। और चित्र आपको कहाँ मिलेगा, आपकी पाठ्य पुस्तक में देखें आप, और जो है इस प्रकार का आपको एक चित्र मिलेगा। आप चाहे तो उसकी फ़ोटो स्टेट करके जाएं बाजार में और उसकी फ़ोटो स्टेट करके वहाँ पर लगा दें, और चाहे अपनी पेंसिल की सहायता से आप स्वयं से उसका एक चित्र बना लें, लेकिन आप साथ साथ ये वाले चित्र लगा दें, शहतूत की पत्ती पर अंडे और कोकून में विकासशील कीट। तो आपका ये आंसर हो जाएगा। इसका कौन सा छठा प्रश्न है आपका, और इसका उत्तर जो है आप इस प्रकार से बना सकते हैं, लेकिन याद रहे चित्र को ज़रूर से ज़रूर अंकित करें। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है सातवां, निम्नलिखित में से कौन से दो शब्द रेशम उत्पादन से संबंधित हैं। रेशम कीट पालन, पुष्प कृषि, शहतूत कृषि, मधुमक्खी पालन और वन वर्धन। तो यहाँ पर जो है मधुमक्खी के बारे में आप जानते हैं ना, मधुमक्खी जिससे शहद मिलता है। तो इनमें से आप जो संकेत देख सकते हैं यहाँ पर प्रश्न में आपको मिलेंगे संकेत। रेशम उत्पादन में शहतूत की पत्तियों की खेती और रेशम कीटों को पालना सम्मिलित है। और सेकंड है, शहतूत का वैज्ञानिक नाम मोरस एल्बा है। तो ये आपके लिए संकेत दिए हुए हैं। उत्तर में आप क्या करेंगे, इस प्रकार से लिख सकते हैं, रेशम कीट पालन और शहतूत कृषि। ठीक है, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। अगला है बच्चों प्रश्न आठवां, और आप यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, ये कॉलम ए है आपका और ये है कॉलम बी। और यहाँ पर आपने क्या करना है, इनका सुमेल करना है। तो किस प्रकार से करेंगे, यहाँ पर आप जो है प्रश्न में देख सकते हैं, अभिमार्जन रेशम फाइबर उत्पन्न करता है, शहतूत की पत्तियाँ, ऊन देने वाला जंतु, याक, रेशम कीट का भोजन, कोकून, रीलिंग और काटी गई ऊन की सफाई। तो ये सब आप जो है प्रश्न में देख सकते हैं। और उत्तर में आप जो है इसका सुमेल करेंगे तो किस प्रकार से करेंगे, तो यहाँ से आप जो है उत्तर जो है अपना लिख सकते हैं। उत्तर में कॉलम बना देंगे, कॉलम ए और कॉलम बी। ठीक है, यहाँ पर जो है फर्स्ट के साथ आप लिखेंगे काटी गई ऊन की सफाई और शहतूत की पत्ती के साथ लिखेंगे रेशम कीट का भोजन, याक के साथ ऊन देने वाला जंतु और कोकून में लिखेंगे रेशम फाइबर उत्पन्न करता है। तो इस प्रकार से आपका ये उत्तर हो जाएगा। उत्तर आप इतना जो है यहाँ से जो है इसी प्रकार एक टेबल बनाकर लिख सकते हैं। अगला है बच्चों नौवां प्रश्न है, इस पाठ पर आधारित एक वर्ग पहेली दी गई है। रिक्त स्थानों को उन अक्षरों से भरने के लिए संकेतों का उपयोग करिए जो अक्षर को पूरा करते हैं। तो आप ध्यान दें, आपकी पुस्तक में एक वर्ग पहेली दी होगी ठीक इस प्रकार की, जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर जो है इस पहेली में कुछ नंबर दिए हुए हैं, वन टू थ्री फोर, इस प्रकार की आपको एक वर्ग पहेली दिखाई देगी। और इसमें आपने जो है क्या भरना है, सीधे में आपने लिखना है नंबर दो वाले पे कर्तित ऊन को अच्छी तरह से धोने का प्रक्रम क्या कहते हैं उसे, वो आपको लिखना है। नंबर तीन पर आपको लिखना है, थ्री पर आपको क्या लिखना है, एक प्रकार का जांतव रेशा, और छः पर लिखना है लंबी धागे जैसी संरचना जिससे बनकर वस्त्र बनाते हैं। और जो है ऊपर से नीचे की ओर क्या लिखना है आपने, फर्स्ट में एक पर आपने लिखना है इससे बने वस्त्र शरीर को गर्म रखते हैं, और चार पर लिखना है इनकी पत्तियों को रेशम कीट खाते हैं, और पाँच पर रेशम कीट के अंडे से निकलते हैं। तो यहाँ पर आपने इस प्रकार से वर्ग पहेली को सॉल्व करना है। ये आपके लिए जो है वर्ग पहेली है, और एक दो तीन चार जो है यहाँ पर पॉइंट दे रखे हैं आपके लिए, आप देख सकते हैं अपनी पाठ्य पुस्तक में। तो आप उत्तर में क्या करेंगे, उत्तर आप इस प्रकार से लिखेंगे। नंबर एक पर आप लिखेंगे परिमार्जन, नंबर तीन पर रेशम, नंबर छः पर फाइबर। ठीक है, सीधे में और ऊपर से नीचे की तरफ क्या लिखेंगे आप? नंबर एक पर लिखेंगे ऊन और नंबर चार पर लिखेंगे सहतूत और नंबर पाँच पर कैटपिलर। आई बात समझ में? जो ये वर्ग पहेली आपका नंबर एक, यहाँ पर जो है नंबर एक पर आप क्या लिखेंगे? ऊपर से नीचे को यहाँ पर लिखेंगे ऊ और यहाँ पर न, इस प्रकार से, ठीक है। जैसे कि पाँच पर क्या लिखेंगे आप? कैटपिलर, यहाँ पर जो है ये पाँच है आपका, तो यहाँ पर आप लिखेंगे कै और यहाँ पर ट और यहाँ पर पी और फिर उसके बाद ल और रे, तो यहाँ पर जो है कैट पिलर लिखेंगे आप, ठीक है, पूरी उसमें ऊपर से नीचे को। और इस प्रकार से आप अपने उत्तर को यहाँ से भी देख सकते हैं कि कहाँ पर क्या लिखना है। सीधे में लिखेंगे आप, सीधा समझ देना आप इस प्रकार से, और ऊपर से नीचे में यहाँ से शुरू करेंगे और नीचे को, तो याद रखेंगे आप। और ये आपके जो है प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं बच्चों। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। इसी प्रकार लगातार अपने सभी पाठों के प्रश्नोत्तरों को जानने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या आप चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको आने वाली प्रत्येक पाठ की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं बच्चों फिर कक्षा सात पाठ चार में अगली वीडियो में।